Welcome friends self अध्ययन पर। आज जो हमारा टॉपिक रहेगा वो है data extractor से रिलेटेड। नॉर्मली अगर आप अपनी बिजनेस के लिए लीड जनरेट करना चाहते हैं, आप कॉन्टैक्ट चाहते हैं, आप ईमेल चाहते हैं या कॉन्टैक्ट के साथ साथ आप एड्रेस भी चाहते हैं, तो आप यहाँ से अपनी बिजनेस के लिए लीड को जनरेट कर पाएंगे। बिजनेस extractor सॉफ्टवेयर जिसमें हमें वो सारी फैसिलिटी मिलती है, हमें बिजनेस से रिलेटेड सारे contacts, email ID, name with address, ये सारी चीज़ें हम इजीली निकाल सकते हैं। तो हमें करना क्या होगा, हमें जाना है बिजनेस extractor पे। आप देखेंगे यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा है ऐड का और एक ऑप्शन दिख रहा है सर्च का। सबसे पहले हमें यहाँ पर करना है ऐड, किस कीवर्ड्स पर हम यहाँ से सर्चिंग चाहते हैं। सपोज मुझे दिल्ली का डेटा चाहिए, मुंबई का डेटा चाहिए या किसी भी सिटी का डेटा चाहिए और किस बिजनेस से रिलेटेड चाहिए, वो सारे कीवर्ड्स उस बिजनेस से रिलेटेड आप यहाँ पर डाल सकते हैं। सपोज मुझे टेलीकॉम शॉप का डाटा चाहिए और टेलीकॉम शॉप मुझे यहाँ से दिल्ली शाहदरा की चाहिए, दिल्ली आप किसी भी लोकेशन की डाल सकते हैं। सपोज मैं डाल देता हूँ यहाँ पे दिल्ली शाहदरा या दिल्ली दुर्गापुरी, किसी भी location, particular location, particular city, या इस तरीके से आप यहाँ पर किसी भी कीवर्ड्स पर बिजनेस से रिलेटेड सर्च कर सकते हैं। अब हमने इसे करा ऐड एंड सर्च। जैसे ही हमने ऐड एंड सर्च पे क्लिक करा तो बिजनेस से रिलेटेड सारी अभी यहाँ पर एक्सट्रैक्शन स्टार्ट हो चुका है और आप देखेंगे यहाँ पर business name, साथ ही साथ उनका फुल एड्रेस, फ़ोन नंबर, अगर उनकी वेबसाइट्स उन्होंने लिस्टिंग की हुई है, उनका ईमेल आईडी, उनके Facebook page, Twitter page, LinkedIn page और साथ ही साथ आपने किस कीवर्ड्स पर वो सर्च किया है वो डेटा यहाँ पर एक्सट्रैक्ट होता हुआ आपको शो हो रहा है। तो आप किसी भी कीवर्ड से रिलेटेड, किसी भी बिजनेस से रिलेटेड यहाँ पर डेटा को सर्च कर सकते हैं। साथ ही साथ आप जब यहाँ पर कॉन्टैक्ट पर जाएंगे, जब पूरा की पूरा सर्च हो जाएगा तो इस डेटा को आप Export भी कर सकते हैं सीएसवी फाइल पर और इजीली excel में इसको यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर अगर डेटा डुप्लीकेट है तो उसको फिल्टर भी अप्लाई कर सकते हैं, उसके बाद आप यहाँ से उसको Export भी कर पाएंगे। तो एक बार यहाँ से हम इसको फोर्सफुली अभी स्टॉप कर देते हैं क्योंकि यहाँ पर डेटा अभी सर्च हो रहा था। सर्च होने के बाद हमारे सर्च कंप्लीट हो चुके हैं 176। अब हमें करना क्या है, हमें जाना है कॉन्टैक्ट पर। आप देखेंगे यहाँ पर जो टेलीकॉम दिल्ली शाहदरा का हमने डाला था 176, वो यहाँ पर हमें डिस्प्ले हो चुके हैं। आप इसे Export पर क्लिक करके आप किसी भी ड्राइव पर ये डेटा को रख सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर रखा टेलीकॉम शॉप।
और ये हमारा data Export हो चुका है। जिस ड्राइव पर हमने डेटा को डाला है वो डेटा हम यहाँ से ओपन कर लेंगे और एक्सेल के अंदर उसे हम अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। तो ये एक अच्छा टूल है जो डेटा हमारा एक्सट्रैक्ट करता है किसी भी लोकेशन से, किसी भी कीवर्ड से। आप इजीली अपने बिजनेस के लिए लीड जनरेट कर सकते हैं। आप चाहें तो आपने जो प्रीवियस सर्च करा है उसे यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। साथ ही साथ आप फिर से किसी भी बिजनेस से रिलेटेड आप यहाँ से सर्चिंग चाहते हैं तो यहाँ से उसको स्टार्ट कर सकते हैं, या किसी कीवर्ड्स को ऐड कराते हुए फिर से आपको यहाँ पर डालना है। जैसे मुझे रेस्टोरेंट के यहाँ पर नंबर चाहिए, अगर मेरा बिजनेस है किसी स्पाइसेस से रिलेटेड मैं डील करता हूँ तो रेस्टोरेंट को हम यहाँ से अपना बिजनेस टारगेट कर सकते हैं। और यहाँ से हमने डाल दिया लोकेशन। जैसे ही हमने ऐड क्लिक करा एंड ऐड एंड सर्च करा, उसी से रिलेटेड हमें यहाँ पर रेस्टोरेंट की डिटेल मिलने लगेगी। तो ये एक बेस्ट टूल है, आप डेटा एक्सट्रैक्शन के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं बिजनेस lead extractor का। कोई भी इंक्वायरी अगर आपको करनी है इस वेबसाइट से रिलेटेड, इस सॉफ्टवेयर से रिलेटेड, आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। Thanks for watching, bye bye.